Hello students, कैसे हैं आप सब। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की worksheet. आज की worksheet है आपकी worksheet no 45 और डेट है 22 दिसंबर। सब्जेक्ट है आपका इंग्लिश, क्लास है यहाँ पे सिक्स। आपको यहाँ पे अपना नाम और यहाँ पे आपको अपना टीचर का नाम लिखना है। लेसन फेयर प्ले कंटिन्यू करते हैं हम। जो हम फेयर प्ले चैप्टर पढ़ रहे थे बच्चों, उसी को हम कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछे गए हैं कुछ। Have has your best friend done something you thought was wrong? क्या आपके, आपके, क्या जो आपके बेस्ट फ्रेंड है, आपके प्रिय मित्र हैं, उन्होंने कभी कुछ गलत किया है? अगर किया है तो यस लिखोगे, अगर नहीं किया है तो नो लिखोगे आप। ठीक है बच्चों, अब आगे चलते हैं। Did your friend try to correct himself herself after your suggestion? क्या, जैसे कि आपके फ्रेंड ने कुछ गलत किया और आपने उन्हें सजेस्ट किया कि नहीं ये गलत है, तो क्या उन्होंने खुद को ठीक किया? अगर हाँ तो यस लिखोगे, अगर नो तो नहीं लिखोगे। मतलब अगर नहीं किया करेक्ट तो आप नो लिखोगे। ठीक है। What change after your suggestion to your friend? आपने जैसे कोई सजेस्ट किया तो आपके फ्रेंड में क्या चेंज आया, तो आप क्या लिखोगे? तो यहाँ पे लिख सकते हो कि आप कि लाइक आपको आपने आपके जो फ्रेंड हैं उन्होंने किसी को बुली किया, तो आप लिख सकते हो he felt sorry after bullying someone. ठीक है, इस टाइप से आप आंसर लिख सकते हो। अब आगे चलते हैं। Read what happen next in the story fair play. Fair play जो स्टोरी है उसके उसमें आगे क्या होता है ये देखते हैं। The panchayat has held under the old banyan tree. जो पंचायत थी वो दोबारा से कहाँ हुई? उसी ओल्ड बनियान ट्री के नीचे। Algu stood up and said, Algu खड़ा हुआ और उसने कहा, the voice of panch is the voice of God. जो पंच की आवाज़ है उसे, पंच की आवाज़ किसकी आवाज़ होती है बच्चों? भगवान की आवाज़ होती है। Let Sahu nominate the head panch. तो जो साहू है वह जो है हेड पंच को नॉमिनेट करेगा, मतलब डिसाइड करेगा। I will abide by his decision, मैं उसके डिसीजन से सहमत होऊँगा, मतलब मैं उसके डिसीजन की रिस्पेक्ट करूँगा, मैं जो भी वो बोलेगा मैं वही करूँगा। Sahu was Sahu saw his chance and propose the name of Jumman. Sahu ने मौका देखते ही किसका नाम प्रपोज किया बच्चों? जुम्मन का। ठीक है। Algu's heart sank and he turn pale. Algu का जो हर्ट था मतलब उसका दिल बैठ गया और उसका जो मतलब जो चेहरा था वो फीका पड़ गया। What but what could he do, but वह कर ही क्या सकता था। The moment Jumman become head panch, जब जो जुम्मन है वो हेड पंच बना, ही रियलाइज हिज रिस्पॉन्सिबिलिटी, और उसे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी रियलाइज्ड हुई है ना, उसे पता चल गया कि उसकी रिस्पॉन्स रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है उसकी।
एज अ जज, एक जज की तरह उसकी क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, and the dignity of his office could he seated in that high place. और जब वो उस हाई प्लेस पे बैठा तो उसे सबको पता चल गया कि क्या सही है क्या गलत है, मतलब उसे उसको जजमेंट देना है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हैव हिज रिवेंज नाउ, ठीक है। यहाँ पे मतलब कुछ किस कोई भी प्लेस नहीं है रिवेंज का। He thought and thought, no, he must not allow his personal feeling to come in the way of speaking the truth and doing justice. उसने सोचा कि नहीं, मेरी कोई पर्सनल फीलिंग नहीं आनी चाहिए इस डिसीजन को सुनाने में, इस जस्टिस को सुनाने में, ठीक है। तो उसने अपनी पर्सनल फीलिंग को रखा साइड में, जैसे कि अलगू चौधरी ने किया था लास्ट पंचायत में, उसी तरीके से यहाँ से जम्मू, यहाँ पे जुम्मन ने भी वही किया कि अपनी पर्सनल फीलिंग को साइड में रखते हुए ट्रुथ का साथ दिया, मतलब सच्चाई का, का साथ दिया। Both Algu and Sahu state their cases. Algu और साहू दोनों, दोनों ने ही अपने केस को जो है स्टेट किया, मतलब समझाया, बताया केस के बारे में। दे वर क्रॉस एग्जामाइंड, ये जो उन दोनों से जो है क्रॉस क्वेश्चन पूछे गए और उन ताकि उनके बारे में डीपली नॉलेज मतलब हम जान सके केस को, इसलिए उनके, उनके से जो है क्रॉस क्वेश्चन किए गए। Then Jumman stood up and announce, जब उसके बाद जो है जुम्मन खड़ा हुआ और उसने अनाउंस किया, it is your opinion, it is our opinion that Sahu should pay Algu the price of the bullock. तो इसने क्या बोला जुम्मन ने कि हमारा ओपिनियन यह है कि साहू को अल, साहू को जो है अलगू को प्राइस देना चाहिए बुलक का, ठीक है। When Sahu brought the bullock, जब साहू ने बुलक खरीदा था, it suffered from no disabilities और डिसीज। जब साहू ने बुलक खरीदा था, जब बैलें खरीदी थी, तो उस टाइम पे बैलें बिल्कुल ठीक ठाक थी, उनके, उनका, उनको ना ही कोई बीमारी थी ना ही कोई डिसेबिलिटीज़ थी। The death of bullock was unfortunate, जो बुलक की मृत्यु थी वो अनफॉर्चुनेट थी, वो किसी की सोची हुई नहीं थी। But Algu can not be blamed for it, इसलिए जो है अलगू को हम इसका ब्लेम नहीं दे सकते हैं। Algu could not contain his feeling, he stood, वह अपनी फीलिंग को रोक नहीं सका। He stood up and said loudly, वह खड़ा हुआ और तेज़ तेज़ बोलने लगा, over and over again, victory to the panchayat, this is justice, victory to the panchayat, this is justice, God lives, God lives in a voice of panch. उसने क्या बोला, पंचायत की विजय हुई और दिस इज़ जस्टिस, मतलब यह न्याय है। God lives in the voice of panch, panch की आवाज़ में क्या होते हैं, गॉड विराजमान करते हैं, मतलब गॉड का, भगवान का निवास होता है। अब आगे चलते हैं। Soon after Jumman came to Algu. Jumman Algu के पास आया, एम्ब्रेस्ड हिम एंड सेड, उसने एम्बेस्ड हुआ और वो उसने उससे कहा, since the last panchayat, last panchayat में I had become your enemy, मैं तुम्हारा दुश्मन बन गया था। Today I realised what it mean to be a panch, मुझे आज रियलाइज हुआ है कि एक पंच का मतलब क्या होता है। Panch has no friend no enemy, एक पंच का ना ही कोई दुश्मन होता है ना ही कोई दोस्त होता है। ही नोज ओनली जस्टिस, उसे सिर्फ जो है जस्टिस के बारे में पता होता है। Let no one, let no one deviate from the path of justice and truth, uh, for friendship और इम्यूनिटी, मतलब कोई भी जो, कोई भी डिबेट, मतलब कोई भी जो ऐसी चीज़ है जो कि जस्टिस के पाथ से हटा सकती है, सच, चाहे वो फ्रेंडशिप हो या फिर एनिमिटी हो, चाहे दुश्मन हो चाहे हमारे जो है फ्रेंड हो, हमें हमेशा कौन सा पाथ चुनना चाहिए, ट्रुथ का। Algu embraced his friend, Algu ने जो है अपने फ्रेंड को हक किया, मतलब उसे गले लगाया, and wept, and his tears washed away all the dirt of misunderstanding, और जो उसके टीयर्स थे, उसके जो आंसू थे, उससे उसने अपने सारे मिसअंडरस्टैंडिंग को जो है वॉश कर दिया, साफ कर दिया, बिटवीन देम, अपने दोनों के बीच की। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की story. Read the statement below, नीचे के स्टेटमेंट को पढ़ना है। Sahu saw his chance and propose to the name of Jumman as the head panch. ठीक है बच्चों, ये इस, इस पोएम में, मतलब इस स्टोरी में ये लाइन है। Algu announce that Shahu should not pay Jumman the price of the bullock, ये लाइन नहीं है बच्चों। Both Algu and Jumman state their cases, Algu और जुम्मन थोड़ी ना थे यहाँ पे, थे कौन कौन था, साहू और Algu. Jumman realise his responsibility as a जज once he become the head of panch, ये भी सही है। नेक्स्ट है Algu and Jumman embraced each other at the end of story, बिल्कुल करेक्ट। तो हमें बताना, now choose the option from the following of, uh, following to answer which of, which of the above statement was true. ऊपर की जो स्टेटमेंट है उनमें से कौन से, कौन कौन से स्टेटमेंट ट्रू हैं ये आपको बताना है। तो फर्स्ट, फर्स्ट, फोर्थ और फिफ्थ ये स्टेटमेंट सही है, तो यहाँ पे फर्स्ट, फोर्थ, फिफ्थ इस वाले ऑप्शन में, तो मतलब ऑप्शन डी आपका करेक्ट है। ठीक है बच्चों, तो ये थी आपकी आज की worksheet. अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।